हेलो एवरीबॉडी, मैं हूं आपका योगेंद्र सर। स्वागत करता हूं मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Gyan Shikha English Classes. Students, ये वीडियो आज आपके लिए बहुत लाभदायक होने वाली है, बहुत आपके काम आने वाली है। अगर आप इंटर लेवल में पढ़ते हैं, किसी कंपटीशन की तैयारी करते हैं, Ssc, NDA, cds, bank, po, TET, super TET, किसी भी कंपटीशन की तैयारी करते हैं तो ये वीडियो आपके बहुत काम आने वाली है। और आज का टॉपिक है Distributive pronoun. मेरा वादा है कि ये वीडियो अगर आप पूरा देखते हैं तो आज के बाद इसमें आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रह जाएगा। अगर इस वीडियो को देखने के बाद आपका कंफ्यूजन दूर नहीं हुआ तो प्रॉमिस मैं वीडियो को डिलीट कर दूंगा। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं आज का धमाकेदार टॉपिक धमाकेदार ढंग से, जिसका नाम है Distributive pronoun. स्टूडेंट्स, एक वर्ड होता है डिस्ट्रीब्यूट, लेकिन एक बात और, वीडियो को शुरू करने से पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ओके, तो चलिए Distributive pronoun. देखिए स्टूडेंट, एक वर्ड होता है डिस्ट्रीब्यूट। इस डिस्ट्रीब्यूट का मतलब होता है बांटना। इस डिस्ट्रीब्यूट का मतलब होता है बांटना। इस डिस्ट्रीब्यूट से बनता है डिस्ट्रीब्यूटिव। ठीक, तो डिस-, बांटना का मतलब क्या होता है? आप अगर आप प्रैक्टिकली अपने घर में देखिए तो कोई चीज़ हम लोग जैसे मान लीजिए कोई पि-, आपके पिताजी हैं, बाहर से आते हैं मार्केट से, तो कुछ कोई भी खाने वाली सामान लेकर के आते हैं और आपको दिया जाता है कि इसको बांट दीजिए। तो बांटने का सेंस क्या होता है स्टूडेंट? देखिए, रूल पे नहीं जाना चाहिए, आप कंसेप्ट को समझिए। एक बार कंसेप्ट आपके मन में बैठ जाएगा तो वही कंसेप्ट रूल में चेंज हो जाएगा। ओके, तो बांटने का मतलब क्या हुआ कि जब हम कोई चीज़ घर में अगर पाँच मेंबर हैं, दस मेंबर हैं, अगर प्रत्येक लोगों के पास वो चीज़ बट गई, मिल गई, इसका मतलब वो डिस्ट्रीब्यूट हो गया। मान लीजिए कि आपको मिठाई दिया गया, आप अपने घर में डिस्ट्रीब्यूट करिए, आपके घर में दस मेंबर हैं और अगर आप डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो, तो डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो डिस्ट्रीब्यूट का डेफिनेशन क्या है कि दसों मेंबर के पास वो चीज़ पहुंचनी चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि दस लोग हैं, आप दो लोग को दे दिए और कह दिए कि डिस्ट्रीब्यूट हो गया, ये नहीं। डिस्ट्रीब्यूट का मतलब होता है कि दस मेंबर हैं और जो चीज़ हम डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं वो दसों के पास पहुंचनी चाहिए, उसी को कहते हैं डिस्ट्रीब्यूट। तो मतलब कि प्रत्येक के पास पहुंचना चाहिए, तो उसी डिस्ट्रीब्यूट से बनता है डिस्ट्रीब्यूटिव। क्या बनता है? डिस्ट्रीब्यूटिव। तो Distributive pronoun, देखिए ये प्रोनाउन है, इसका मतलब किसी नाउन को रिप्लेस करेगा। क्या करेगा? किसी नाउन को रिप्लेस करेगा, ठीक। और Distributive pronoun ऐसे प्रोनाउन का बोध कराता है जिससे प्रत्येक व्यक्ति, वस्तु, स्थान का बोध हो जाए। मतलब ऐसा प्रोनाउन जो हम प्रोनाउन है तो जाहिर सी बात है किसी नाउन के बदले में यूज होगा, तो ऐसा प्रोनाउन जो जिस नाउन के लिए यूज हो रहा है उसमें से प्रत्येक का ये बोध करा दे। अगर ये किसी पर्सन के लिए प्रयोग हो रहा है, माने व्यक्ति के लिए, तो प्रत्येक व्यक्ति का बोध करा दे। अगर वस्तु के लिए बोध हो रहा है तो प्रत्येक वस्तु का बोध करा दे। स्थान के लिए प्रयोग हो रहा है तो हर स्थान का बोध ये करा दे, ठीक। तो ऐसा प्रोनाउन जो प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक वस्तु या प्रत्येक स्थान का बोध कराता है उसी को हम लोग Distributive pronoun कहते हैं। अभी बताएं डिस्ट्रीब्यूटिव का मतलब कि प्रत्येक जो भी सामान हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं वो प्रत्येक लोग, जितने लोगों में डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है उनमें से प्रत्येक के पास पहुंचना चाहिए, इसी को हम डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं। ओके, तो Distributive pronoun ऐसा प्रोनाउन होता है जो प्रत्येक व्यक्ति का, प्रत्येक वस्तु का, प्रत्येक स्थान का बोध कराता है। अगर Distributive pronoun व्यक्ति के लिए प्रयोग होगा तो प्रत्येक व्यक्ति का बोध कराएगा, स्थान के लिए प्रयोग होगा तो प्रत्येक स्थान का बोध कराएगा, वस्तु के लिए प्रयोग होगा तो प्रत्येक वस्तु का प्रयोग कराएगा, बोध कराएगा। ओके, देखिए ये डेफिनेशन है आपके सामने लिखा हुआ। A pronoun that refers to person or thing taken at one a time is called distributive pronoun. मतलब ऐसा प्रोनाउन जो प्रत्येक व्यक्ति वस्तु का बोध कराए, यही है, ये भी लिखा है, ठीक, उसी को हम Distributive pronoun कहते हैं, ठीक। Distributive pronoun कौन कौन होता है? ईच, आइदर, नाइदर। वीडियो को आप लास्ट तक देखिए, वीडियो के लास्ट में आपके लिए ढेर सारे क्वेश्चन हैं, उस वीडियो को आप कम से कम दो बार देखिए, लगातार दो बार देखिए, उसको समझिए। लास्ट में आपके लिए ढेर सारे क्वेश्चन हैं, उस सारे क्वेश्चन को आप रिप्लाई करिए कमेंट बॉक्स में। ओके, आपका आंसर केवल कमेंट बॉक्स में चेक होगा। चलिए देखिए अब एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक। नहीं, और डिस्ट्रीब्यूटिव के बारे में और बता देते हैं कि Distributive pronoun हमेशा सिंगुलर होता है। हमेशा क्या होता है? सिंगुलर। Distributive pronoun हमेशा सिंगुलर होता है, ठीक। Distributive pronoun हमेशा सिंगुलर होता है, इसका मतलब ये हुआ कि तो हमेशा सिंगुलर होता है, इसका मतलब ये हुआ कि अगर इस डिस्ट्रीब्यूटिव को हम लोग सब्जेक्ट के स्थान पे लिखेंगे तो ये सिंगुलर होगा और इसलिए इसके साथ सिंगुलर वर्ब लगेगा। इसका मतलब ये हुआ कि Distributive pronoun हमेशा सिंगुलर होता है और इसके साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब का प्रयोग किया जाता है। ओके, तो फिर से एक बार देखिए कि Distributive pronoun एस डिस्ट्रीब्यूट का डिस्ट्रीब्यूटिव कैसे बना, एक वर्ड होता है डिस्ट्रीब्यूट, डिस्ट्रीब्यूट का मतलब होता है बांटना, इसी से बनता है Distributive pronoun.
ऐसा प्रोनाउन जो किसी व्यक्ति, स्थान या वस्तु के लिए बोध हो रहा है, तो जिस वस्तु स्थान के लिए बोध हो रहा है उसमें से अगर ये प्रत्येक का बोध कराता है तो इसका मतलब ये distributive है। ठीक, तो जो प्रोनाउन प्रत्येक व्यक्ति वस्तु का बोध करा देता है उसी को हम लोग distributive pronoun कहते हैं। Distributive pronoun हमेशा सिंगुलर होता है और इसके साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब प्रयोग होता है। ठीक, अब सेंटेंस में देखिए distributive pronoun का स्ट्रक्चर ऐसे होता है। अगर हम सेंटेंस में लिखते हैं कहीं पर, ठीक, तो सेंटेंस में हम पहले क्या लिखते हैं, सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट के स्थान पर अगर हम डिस्ट्रीब्यूट का प्रयोग करते हैं, distributive pronoun का, तो देखिए पहले क्या लिखेंगे, distributive pronoun, उसके बाद क्या आएगा, ऑफ। distributive के बाद क्या आएगा, ऑफ, उसके बाद नाउन आएगा या प्रोनाउन, और ये नाउन या प्रोनाउन प्लूरल होगा। मतलब distributive pronoun के बाद ऑफ आएगा और ऑफ के बाद जो भी नाउन आए या प्रोनाउन आए वो हमेशा प्लूरल होगा। क्या होगा, प्लूरल होगा। ओके, स्ट्रक्चर यही होगा, distributive pronoun plus of plus noun और प्रोनाउन, ठीक, और इसके साथ हो गया। और ये हमेशा सिंगुलर होता है, इसलिए इसके साथ जो वर्ब लगेगा, यहाँ वर्ब लिखना भूल गए हैं, अगर वर्ब लगेगा तो वो सिंगुलर वर्ब होगा। क्या होगा, सिंगुलर वर्ब होगा। ठीक, distributive pronoun के साथ वर्ब लगेगा, क्या होगा, सिंगुलर। अभी बताएँ distributive सिंगुलर होता है हमेशा, इसलिए वर्ब क्या लगेगा, सिंगुलर। ठीक, और अगर उसी सेंटेंस में अगर इस distributive के लिए अगर हमको कोई प्रोनाउन प्रयोग करना हो तो वो प्रोनाउन सिंगुलर होगा। देखिए distributive pronoun सिंगुलर होता है तो ये सिंगुलर होता है तो इसके लिए जो प्रोनाउन आएगा वो भी सिंगुलर ही होगा, इसके लिए जो वर्ब आएगा हमेशा सिंगुलर ही आएगा। ठीक, और एक चीज़ और आप जान लीजिए कि अगर कहीं सेंटेंस में इस तरह का स्ट्रक्चर हो, जैसे स्ट्रक्चर हो कि मान लीजिए कोई नाउन लिखा हो या कोई प्रोनाउन हो, ठीक है, उसके बाद ऑफ हो, फिर नाउन हो या प्रोनाउन हो, तो ऐसे सेंटेंस में सब्जेक्ट जो होता है हमेशा ऑफ के पहले ये होता है, ये हमेशा यही सब्जेक्ट होगा और इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर वर्ब लगेगा। अगर ये सिंगुलर है तो ये सिंगुलर लगेगा, अगर ये प्लूरल है तो ये प्लूरल लगेगा। तो सेम यही स्ट्रक्चर यहाँ देखिए, जैसे नाउन प्रोनाउन है तो देखिए प्रोनाउन आ गया, उसके बाद ऑफ तो देखिए ऑफ आ गया, फिर नाउन प्रोनाउन तो फिर नाउन प्रोनाउन आ गया। अब आ गया कि ये वर्ब कैसा हम लगाएं, तो वर्ब क्या बोले हैं कि ऑफ के पहले वाले के अनुसार, अगर ये सिंगुलर तो ये सिंगुलर, अगर ये प्लूरल तो ये प्लूरल। तो ऑफ के पहले क्या है, distributive pronoun. Distributive क्या होता है, हमेशा सिंगुलर होता है, तो ये हमें सिंगुलर है इसलिए इसके साथ वर्ब क्या लगेगा, सिंगुलर। ओके, देखिए रूल पे नहीं जाना चाहिए, कॉन्सेप्ट समझिए। एक बार आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट बैठ जाएगा, हमेशा के लिए आपका कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा और कहीं भी रहेंगे आपको तुरंत आप कोई भी क्वेश्चन पकड़ लेंगे, ठीक। और इसी सेंटेंस में इसके लिए अगर प्रोनाउन लगाना हो तो ये प्रोनाउन भी क्या होगा, सिंगुलर। जिसके किसके लिए आ रहा है, डिस्ट्रीब्यूटिव के लिए, ये सिंगुलर है तो इसका मतलब ये भी सिंगुलर होगा। ओके, तो स्ट्रक्चर आप देख लीजिए, याद रखिए यहाँ से कि Distributive pronoun हमेशा सिंगुलर होता है और इसके साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब होता है, ठीक। स्ट्रक्चर क्या होगा, पहले Distributive pronoun लिखेंगे, फिर आप लिखेंगे, उसके बाद नाउन प्रोनाउन कुछ भी आ सकता है और जो भी रहेगा ये प्लूरल रहेगा, ठीक। इसके बाद जो वर्ब होगा वो सिंगुलर होगा, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूटिव सिंगुलर होता है इसलिए इसके साथ वर्ब भी सिंगुलर होगा। अगर सेंटेंस में आगे प्रोनाउन लिखना हो तो वो प्रोनाउन इस डिस्ट्रीब्यूटिव के अनुसार लगेगा और ये सिंगुलर है इसलिए ये भी हमारा सिंगुलर होगा, ठीक। Distributive pronoun का ये एग्जाम्पल है। Distributive pronoun कौन कौन होता है, जैसे each, either, neither, each, either, neither, ये Distributive pronoun है। अब इनके बारे में आगे देखिए बता रहे हैं। देखिए देखिए <clears throat> अब Distributive pronoun अभी बताएं कौन कौन होता है, ईच, आइदर, नाइदर। अब इसमें डिफरेंस क्या है, इसको यूज कैसे करना चाहिए। देखिए डेफिनीशन रटना ये कोई पढ़ाई नहीं होती है, डेफिनीशन एक बच्चा भी रट सकता है। हम आगे चल के किसी भी कंपटीशन का एग्जाम देंगे, चाहे हम Ssc में बैठे, NDA में बैठे, bank में बैठे, po के एग्जाम में, किसी भी कंपटीशन लेवल के एग्जाम में अगर हम बैठते हैं तो वहाँ हमको डेफिनेशन नहीं पूछा जाएगा, हमको सेंटेंस करेक्ट करने के लिए या यूज करने के लिए दिया जाएगा। मतलब इन शब्दों का एप्लीकेशन कैसे होता है ये हमको सीखना चाहिए, ठीक। तो देखिए, तो वो सीखिए। ईच का मतलब होता है प्रत्येक, ईच का मतलब क्या होता है, प्रत्येक। अब ये है कि ईच का प्रयोग कब करना चाहिए, वीडियो को आप आगे देखिए, जैसे जैसे वीडियो आगे जाएगा वैसे वैसे नई नई चीज़ें इंटरेस्टिंग आपके लिए आगे है वीडियो में, अब आगे देखते जाइए, ठीक। ईच का मतलब होता है प्रत्येक। अब ईच का प्रयोग हम कब करते हैं, ईच का प्रयोग या तो दो लोगों के लिए होगा या तो दो से अधिक लोगों के लिए। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे मान लीजिए आपको कहीं सेंटेंस में प्रत्येक शब्द यूज करना है, ठीक, तो प्रत्येक की इंग्लिश ईच होती है। तो अब आप ये जानिए कि हम ईच कब प्रयोग करेंगे। उसी तरह से एक Distributive pronoun होता है आइदर। आइदर का मतलब होता है कोई एक, इसका प्रयोग केवल दो लोगों के लिए होता है। नाइदर का मतलब होता है कोई नहीं, इसका प्रयोग केवल दो लोगों के लिए होता है। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे आपको कोई सेंटेंस यूज करना है कहीं, उसमें अगर आपके सामने कोई वर्ड आता है कोई एक, अब आपको कोई एक की इंग्लिश आइदर यूज करनी, यूज करनी है, तो आप कैसे जानेंगे कि हम आइदर लगाएंगे। अब ये डिपेंड करता है कि आपके सामने कितने लोग हैं। मान लीजिए आप कल्पना करके देखिए आपके सामने दो लोग बैठे हैं, या मान लीजिए आपके सामने दस लोग बैठे हैं, और अगर आप कहें कि कोई नहीं बाहर जाएगा ना, ऐसे कहिए। फिर से मान लीजिए आपके सामने दस लोग बैठे हैं और अगर आप ऐसे कहते हैं कि कोई एक बाहर चला जाए, कोई एक बाहर चला जाए, तो कोई एक की अंग्रेजी क्या होती है? आइदर। आपके सामने कितने लोग बैठे हैं? दस लोग। अब वहाँ आइदर आप यूज नहीं कर सकते हैं, ये चीज़ सीखना है। मान लीजिए आपके सामने दो लोग बैठे हैं और अगर आप कह रहे हैं कि कोई एक बाहर चला जाए, तो कोई एक इंग्लिश क्या होती है? आइदर। ठीक, आपके सामने कितने लोग बैठे हैं? दो लोग, वहाँ ये लग जाएगा। उसी तरह से सेम यही है। मान लीजिए आपके सामने दस लोग बैठे हैं, आप कह रहे हैं कि कोई नहीं जाएगा, तो इसको जब इंग्लिश बनाएंगे तो कोई नहीं की इंग्लिश क्या होती है? नाइदर। ठीक, अब ये जानना है कि नाइदर यूज होगा कि नहीं, तो आपके सामने कितने लोग बैठे हैं? दस लोग। तो दस लोगों बैठे हैं, वहाँ पे नाइदर नहीं लगेगा। इसका अपोजिट आपके सामने दो लोग बैठे हैं, आपके सामने दो लोग बैठे हैं और अगर आप वहाँ ये वर्ड यूज करते हैं कोई नहीं जाएगा, तो कोई नहीं की इंग्लिश क्या होती है? नाइदर। आपके सामने कितने लोग बैठे हैं? दो लोग, वहाँ ये लग जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि ईच का प्रयोग दो लोगों के लिए भी यूज होता है, दो से अधिक के लिए भी होता है। आइदर का यूज केवल दो के लिए होता है, केवल दो के। आइदर का हिंदी होता है कोई एक, इसका प्रयोग कहाँ होगा? केवल दो के लिए। नाइदर का हिंदी होता है कोई नहीं, इसका प्रयोग कहाँ होगा? केवल दो लोगों के लिए। अगर दो से अधिक लोग हैं तो वहाँ नाइदर नहीं लगेगा, दो से अधिक हैं तो आइदर नहीं लगेगा। ठीक, और ये तो दो और दो से अधिक दोनों के लिए। आगे एग्जाम्पल देखते रहिए। जैसे जैसे आप वीडियो में आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे आपकी कंफ्यूजन दूर होगा और नई से नई चीज़ें आपको मिलती चली जाएंगी। देखिए लिखा है each of the book is are useful. मान लीजिए आपको सेंटेंस को करेक्ट करना है कि राइट है कि रॉन्ग, तो देखिए ईच आप अभी बताएं हैं डिस्ट्रीब्यूटिव का स्ट्रक्चर क्या बताएं, अभी पीछे देखिए बताए हैं कि distributive pronoun plus of plus यहाँ पे या तो नाउन आएगा या तो प्रोनाउन आएगा, और, और वो क्या होगा? प्लूरल होना चाहिए। क्या होना चाहिए? प्लूरल होना चाहिए। ठीक, तो मिलाइए, देखिए ईच ईच ऑफ ऑफ, उसके बाद बुक्स बुक, ये स्ट्रक्चर मैच कर रहा है, डिस्ट्रीब्यूटिव डिस्ट्रीब्यूटिव ऑफ ऑफ, उसके बाद नाउन प्रोनाउन, तो नाउन दिया, प्लूरल चाहिए, प्लूरल लिखा हुआ है। ठीक, अब इसके आगे हमको वर्ब लिखना है, तो ये वर्ब किस, अब हमको आगे वर्ब लिखना है, तो अभी बताए हैं कि पीछे अभी थोड़ी देर पहले बताए हैं कि अगर कहीं सेंटेंस का स्ट्रक्चर ऐसा हो नाउन या pronoun plus of plus noun, तो ये जो वर्ब लगेगा ऑफ के पहले वाले के इसके अकॉर्डिंग लगता है, ठीक। अगर ये सिंगुलर तो आने वाला वर्ब सिंगुलर, अगर ये प्लूरल तो आने वाला वर्ब प्लूरल, ठीक। तो यहाँ सेम स्ट्रक्चर देखिए वही है ये, ठीक। तो ये वर्ब किसके अकॉर्डिंग लगेगा, इस ऑफ के पहले वाले के अनुसार, ठीक। ऑफ के पहले क्या लिखा है, ईच। ईच क्या है, सिंगुलर। अभी बताएँ Distributive pronoun है और डिस्ट्रीब्यूटिव हमेशा सिंगुलर होता है, तो ये सिंगुलर हो गया इसलिए सिंगुलर लगेगा ईच, ओके, ठीक। उसी तरह से यहाँ देखिए, either of the book books is are useful for us, ठीक। अब स्ट्रक्चर मिलाइए, distributive plus of plus noun, तो देखिए डिस्ट्रीब्यूटिव यहाँ सही है, ऑफ ये भी सही है, उसके बाद नाउन प्रोनाउन चाहिए, क्या होना चाहिए, प्लूरल होना चाहिए। अब बुक क्या है, सिंगुलर, बुक्स क्या है, प्लूरल, इसका मतलब ये नहीं होगा, कौन होगा, ये होगा, तो बुक्स। उसके बाद आ गया वर्ब का नंबर, तो वर्ब किसके अकॉर्डिंग लगेगा, ऑफ के पहले के अकॉर्डिंग। ये क्या है, डिस्ट्रीब्यूटिव, और अभी क्या बताएँ, डिस्ट्रीब्यूटिव हमेशा क्या होता है, सिंगुलर। ये सिंगुलर इसलिए वर्ब क्या होगा, सिंगुलर, तो सिंगुलर कौन है इसमें, इज, तो इज हो गया, ठीक, is correct है और ठीक। सेम वही चीज़ यहाँ पे एक एग्जांपल देखिए, ये लिखा है कि either of them are allowed to go, ठीक। अब स्ट्रक्चर मिलाइए, distributive plus of plus noun, तो देखिए distributive plus of plus pronoun, ठीक। तो ये डिस्ट्रीब्यूटिव हो गया, ऑफ हो गया, इसके बाद प्रोनाउन प्लूरल चाहिए तो प्लूरल है। अब वर्ब किसके अकॉर्डिंग लगेगा, ऑफ के पहले, ये क्या है, आइदर, डिस्ट्रीब्यूटिव, और डिस्ट्रीब्यूटिव हमेशा क्या होगा, सिंगुलर, इसलिए यहाँ पे आर ना होकर के क्या होगा, is, okay, ये सेंटेंस। उसी तरह से सेम ये देखिए, चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक। देखिए अब पढ़ते वक्त अगर चेहरे पे तनाव ना हो, चेहरे पे अगर स्माइल आ रही है, इसका मतलब चीज़ें आपको क्लियर हो रही हैं, आपको समझ में आ रही हैं। और तब आदमी को खुश होकर के पहला काम करना चाहिए कि लाइक वाले बटन को तुरंत दबा देना चाहिए, ओके। चलिए तो आप लोग लाइक करिए, आगे चलिए। अगला एग्जाम्पल देखिए, neither of them, same structure, distributive plus of plus noun pronoun, ठीक। तो यहाँ तक सही है, ये भी सही है, प्लूरल चाहिए, प्लूरल है, ठीक। अब आगे आ गया वर्ब, अब वर्ब किसके अकॉर्डिंग लगेगा, ऑफ के पहले के अनुसार। ये नाइदर, ये क्या है, डिस्ट्रीब्यूटिव, डिस्ट्रीब्यूटिव हमेशा क्या होता है, सिंगुलर, इसका मतलब वर्ब क्या होगा, सिंगुलर। अब अगर ये सब्जेक्ट सिंगुलर है तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, और आपको पहले से पता है कि अगर प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है तो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वर्ब में यस या यस जोड़ देते हैं, तो इसमें आप यस जोड़ दीजिए बस।
इस सेंटेंस करेक्ट हो गया। ओके, तो आइदर का यूज कितने लोगों के लिए? दो। नाइदर के लिए दो। ठीक, देखिए आइदर दो लोगों के लिए, नाइदर दो लोगों के लिए। ठीक, अब मान ली आइदर का मतलब कोई एक, नाइदर का मतलब कोई नहीं। कितने लोगों के लिए? दो लोगों के लिए। लेकिन अगर कहीं ऐसा आ जाए कि कोई एक वर्ड हो, कोई नहीं वर्ड हो, लेकिन वहाँ दो ना दो से ज़्यादा लोग हों, तब हम क्या करेंगे? उसके उपाय भी हमारे पास है। आप आगे चलिए वीडियो में देखिए। देखिए अब अगर हम कोई वर्ड यूज करते हैं, ठीक, तो देखिए अगर हमको प्रत्येक वर्ड यूज करना है, कहीं प्रत्येक शब्द आ गया तो प्रत्येक इंग्लिश क्या होगा? ईच। ये किसके लिए है? देखिए दो लोगों के लिए भी है और फार मोर देन टू, और दो से अधिक के लिए भी। मतलब प्रत्येक वर्ड आएगा तो प्रत्येक इंग्लिश ईच, दो लोगों के लिए भी और दो से अधिक के लिए भी। ठीक, कोई नहीं की इंग्लिश क्या होती है? नाइदर। नाइदर कितने लोगों के लिए? फार टू, मतलब फार टू के नीचे लिखा है, इसका मतलब दो लोगों के लिए। तो कितने लोगों के लिए? दो से अधिक, दो लोगों के लिए। लेकिन अगर मान लीजिए दो से अधिक लोग हों, तब कोई नहीं की इंग्लिश क्या होगी? तब ये नाइदर ना लिख करके इसी के बदले में लिखेंगे नन। ठीक, आइदर का हिंदी क्या होता है? कोई एक। हिंदी पे मत जाइए आप। ठीक, देखिए आइदर का हिंदी क्या होता है? कोई एक। आइदर का यूज कितने लोगों के लिए? दो लोगों के लिए। ठीक, लेकिन मान लीजिए दो लोग हैं तो आइदर लगा देंगे, लेकिन अगर दो से अधिक लोग हैं तब कोई एक इंग्लिश क्या लिखेंगे? एनी या एनी वन। मतलब कि कोई नहीं की इंग्लिश नन भी होती है। कोई, देखिए अब यहाँ से समझिए कि कोई नहीं की इंग्लिश ये ना, नाइदर भी होती है, नन दोनों होती है। नन मीन्स कोई नहीं, नाइदर मीन्स कोई नहीं, दोनों में अंतर, ये केवल दो लोगों के लिए लगेगा, ये दो से अधिक के लिए। ठीक, कोई एक की इंग्लिश दो इंग्लिश होती है। आइदर मीन्स कोई एक, एनी मीन्स कोई एक, या एनी वन मीन्स कोई एक। अब इसमें इसमें डिफरेंस क्या है? आइदर वहीं लगेगा जहां दो लोग रहेंगे और एनी या एनी वन वहां लगेगा जहां दो से अधिक लोग रहेंगे। तो मतलब कि दो लोग हैं तो कोई एक के लिए आइदर, दो से अधिक हैं तो एनी या एनी वन, दो लोग हैं तो कोई नहीं के लिए नाइदर, और दो से अधिक हैं तो नन। ठीक, और दो लोग हैं तो प्रत्येक के लिए ईच, दो से अधिक हैं तब भी प्रत्येक के लिए ईच। ओके, और एक चीज जान लीजिए, ईच का मतलब क्या होता है? प्रत्येक। ईच का मतलब क्या होता है? प्रत्येक। ठीक, ईच का प्रयोग हम लोग Distributive pronoun के रूप में करते हैं। डिस्ट्रीब्यूटिव मतलब ऐसे हम लोग लिख सकते हैं ईच ऑफ ऐसे। ठीक, एक वर्ड होता है एवरी, एवरी का मतलब भी होता है प्रत्येक, लेकिन एवरी को हम डिस्ट्रीब्यूटिव नहीं बना सकते, मतलब एवरी ऑफ नहीं लिखा जा सकता। ठीक, देखिए एवरी को हम distributive के रूप में प्रयोग नहीं कर सकते, ठीक है ना। तो देखिए दो, अब हम ये डिपेंड सोचना है कि हम ये वर्ड यूज कर रहे हैं, ठीक, तो हमको ये सोचना है कि हमारे सामने कितने लोग बैठे हैं, उसी के अनुसार यूज। अगर ऐसे नहीं समझ में आ रहा तो आप ऐसे समझ लीजिए कि ये देखिए कि ऑफ के बाद कितने लोग हैं। अगर यहाँ दो लोग हैं, ठीक, तो ये लगेगा, अगर ये दो से अधिक हैं तो फिर ये लगेगा, ठीक। अभी आगे एग्जाम्पल देखिए, देखिए एवरी ऑफ, ये स्ट्रक्चर गलत होता है। एवरी के बाद ऑफ लिख देंगे तो एवरी distributive pronoun हो जाएगा, और एवरी distributive pronoun नहीं है, कभी नहीं है, ये ऐसा सेंटेंस कभी नहीं लिखा जाता, ठीक है। तो मान लीजिए हमारे सामने अगर ऐसा सेंटेंस आ गया तो इसको करेक्ट कैसे करेंगे, इस एवरी को हटा के या तो ईच लिख दीजिए या तो एवरी वन लिख दीजिए, दोनों सही है, ईच एवरी वन ऐसे लिख सकते हैं, ठीक। देखिए each of the boys incorrect, ठीक, और ईच नहीं, every of the boys incorrect है, ठीक। हमको इसको करेक्ट करना है, इसी को हटा के ईच लिख दीजिए, ठीक। ईच एवरी वन में से एक ही लिखना है, और लिख दिए ईच, इसको हटा दीजिए, ईच ऑफ the boys या every one of the boys, दोनों करेक्ट है। मतलब एवरी के बाद ऑफ नहीं आता है, बस इतना जान लीजिए। तो एवरी के बाद ऑफ नहीं आता है तो क्या करें, एवरी को हटा के वहीं ईच या एवरी वन लिख लीजिए, ओके। चलिए अब जो पीछे हम पढ़े हैं उसका एग्जाम्पल देखिए। लिखा है neither of the G eight country, ये जी एट कंट्री कई आठ कंट्रियों के समूह को हम लोग कहते हैं जी एट, मतलब जी एट में आठ कंट्री, आठ देश हैं। अब मान लीजिए हमारे सामने सेंटेंस है, इसको करेक्ट करना है, सही है कि गलत है, ठीक। तो मिलाइए, neither of the G eight country, ठीक। अब नाइदर, उसके बाद क्या लिखा है ऑफ, और यहाँ पे देखिए स्ट्रक्चर अभी बोले ना, पीछे बोले हैं कि distributive pronoun प्लस ऑफ और प्लस यहाँ पे जो भी नाउन प्रोनाउन आएगा वो हमेशा क्या होगा, प्लूरल होगा। तो देखिए नाउन आया है, प्लूरल दिया है, यहाँ तक तो सही है, लेकिन ये कितने कंट्री हैं, आठ, मतलब संख्या कितनी है, आठ। और नाइदर कितने के लिए लगता है, दो के लिए, और यहाँ कितने हो गए, दो से अधिक, इसलिए ये यही, यही यूज गलत है। इसी के जगह पे क्या कर देंगे, नन, ठीक, नन कर देंगे तो नन दो से अधिक के लिए है। अब ये सेंटेंस करेक्ट हो गया, ओके। उसी तरह से यहाँ देखिए लिखा है either of the three boys can go out, ठीक है, either distributive plus of plus plural, यहाँ तक तो करेक्ट है, लेकिन यहाँ कितने लोग हैं ये देखिए, तीन, कितने लोग हैं, तीन, और आइदर कितने लोगों के लिए लगता है, केवल दो के लिए लगता है, हैं कितने, तीन, इसलिए करेक्ट, ये गलत है, ठीक। अब सही क्या करें कि दो से अधिक के लिए आइदर के स्थान पे या तो लगेगा एनी या तो लगेगा एनी वन, तो ये हटा के या तो एनी लिख दीजिए या तो एनी वन लिख दीजिए, ठीक।
उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ रहा होगा। आप वीडियो में ऐसे आगे चलिए, अभी बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें आपके लिए है। चलिए देखिए, यहाँ तक तो हो गया, अब आगे आइए। एक चीज़ और याद रखिए कि आइदर के साथ कभी नाट नहीं लगता है। अगर किसी सेंटेंस में आइदर और नाट दोनों दे दिया है तो इसका मतलब रॉन्ग है, आइदर के साथ नाट नहीं लगेगा। तो सही कैसे करेंगे, आइदर और नॉट दोनों हटा के उसके बदले में नाइदर लिख दीजिए। उसी तरह से आइदर के साथ टुगेदर नहीं लगता है, आइदर के साथ टुगेदर नहीं लगता है। तो सही कैसे करें, इन दोनों को हटा दीजिए और वहाँ पे क्या लिखेंगे हम, बोथ लिखेंगे। ठीक, उसी तरह से बोथ के साथ नाट नहीं लगता है, बोथ के साथ कभी नाट नहीं लगता है। तो बोथ के साथ अगर नाट आ गया तो इन दोनों को हटा के वहाँ पे क्या लिख देंगे, नाइदर। क्या लिखेंगे, नाइदर। और एक चीज़ और कि अभी बताएँ कि दो लोगों के लिए क्या लगता है, नाइदर, दो लोगों के लिए नाइदर और दो से अधिक के लिए नन। नाइदर हमेशा सिंगुलर है, क्या है, सिंगुलर, और नन सिंगुलर प्लूरल दोनों है, ये दोनों में आता है, सिंगुलर में भी आता है प्लूरल में भी आता है। इस मतलब इसके साथ सिंगुलर वर्ब भी यूज कर सकते हैं, इसके साथ प्लूरल वर्ब दोनों यूज कर सकते हैं। ठीक, वही चीज़ देखिए यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है कि नन के साथ सिंगुलर वर्ब प्लूरल वर्ब दोनों सही है। ठीक, तो क्या सीखा हमने कि आइदर के साथ नाट नहीं लगेगा, क्या करेंगे, इन दोनों को हटा के नाइदर, आइदर के साथ टुगेदर नहीं लगेगा, करेक्ट कैसे करेंगे, इन दोनों को हटा के बोथ, बोथ के साथ नाट नहीं लगेगा, करेक्ट कैसे करेंगे, दोनों को हटा के नाइदर। ओके, देखिए एग्जाम्पल लिखा है either of three boys were not, ठीक है ना, आइदर ऑफ नहीं थ्री नहीं दीज लिखा है, either of these books were not used. ठीक, आई स्ट्रक्चर मिलाइए, distributive plus of plus plural, तो प्लूरल दिया है, यहाँ तक तो करेक्ट है। ठीक, अब वर्ब कैसा होना चाहिए, ये नाइदर क्या होता है सिंगुलर, इसलिए वर्ब भी हमारा सिंगुलर यहाँ भी सही है, लेकिन ये नॉट दे दिया है। तो अभी बताए हैं कि आइदर और नॉट दोनों एक साथ नहीं लगता है, आइदर और नॉट दोनों एक साथ नहीं लगता है, ठीक है ना। तो क्या करेंगे, इस आइदर को भी हटाइए, इस नॉट को भी हटाइए, और यहीं पे हम लोग नाइदर लिख देंगे। क्या लिख देंगे, नाइदर, बाकी सब करेक्ट है। ठीक, चलिए अब नेक्स्ट एग्जांपल देखिए। देखिए आइदर ऑफ you together, अभी बताए हैं कि आइदर और टुगेदर एक साथ नहीं लगता है, तो क्या करेंगे, इसको भी हटाइए, इसको भी हटाइए, और आइदर के जगह पे बोथ लिख दीजिए, बाकी सब वही है। ठीक, चलिए देखिए पीछे आपको एक अभी जस्ट पीछे जस्ट पीछे वाले वीडियो में हमने बताया था एक रूल आपको कि वन एक इंडेफिनिट pronoun है, ठीक, उसके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करते हैं। अब वन के साथ हम पजेसिव के रूप में वंस लिखते हैं, ठीक, जैसे ही रहता है तो ही का पजेसिव his होता है, सी का पजेसिव हर होता है, उसी तरह से वन का पजेसिव वंस। वन के साथ मान लीजिए अगर हम पजेसिव his लिख दें, ये रॉन्ग है, ये नहीं लगेगा, ये लगेगा, ठीक है ना। ठीक, इस स्ट्रक्चर में स्ट्रक्चर याद रखिए, वन प्लस वर्ब, उसके बाद क्या रहेगा, वंस, ठीक। ये जनरल सेंस होता है, इस तरह का स्ट्रक्चर जनरल, जनरल सेंस का मतलब कि जो सबके लिए यूज होता है, ठीक। लेकिन अगर कहीं इस तरह का स्ट्रक्चर हो, one plus of plus plural noun या pronoun, अब ये स्ट्रक्चर विशेष हो गया, क्या हो गया, ये विशेष का बोध कराता है, स्पेसिफिक सेंस का बोध कराता है। तो अगर इस तरह का स्ट्रक्चर है, ठीक है ना, तो देखिए अभी बताए हैं क्या, थोड़ी देर पहले बताए हैं कि ऐसे स्ट्रक्चर में जो वर्ब होता है, जो वर्ब होता है अभी बताए हैं कि वो आ, देखिए अभी पीछे लिखे थे noun plus of plus noun, तो इसमें वर्ब किसके अनुसार लगता है, ऑफ के पहले जो आएगा उसके अनुसार। तो ये वन सिंगुलर होता है, क्या होता है, सिंगुलर, इसलिए जो वर्ब लगेगा देखिए इस सिंगुलर, ठीक, इसके साथ भी सिंगुलर, इसके साथ भी सिंगुलर। आगे देखिए वन के साथ पजेसिव क्या लगेगा, वंस, इस स्ट्रक्चर में। लेकिन अगर स्ट्रक्चर इस तरह से है तो फिर वहाँ वंस नहीं लगेगा, वंस नहीं लगेगा, या तो हिज लगेगा या तो हर या तो इट्स। अब डिपेंड करता है कि ये जो नाउन pronoun ये क्या है। अगर ये मान लीजिए कोई मेल है तो हिज लगेगा, अगर यहाँ फीमेल है तो हर लगेगा, अगर कोई वस्तु है तो फिर इट्स लगेगा। ओके, देखिए वही चीज़ यहाँ पे लिखा है कि वन का दो स्ट्रक्चर चलता है, एक ये ऊपर वाला ऐसे वन रहेगा प्लस सिंगुलर वर्ब तो पजेसिव वंस। अगर स्ट्रक्चर इस तरह, ये जनरल सेंस का है, क्या है, ये जनरल सेंस का बोध कराता है, ठीक, और ये क्या कराता है, स्पेसिफिक सेंस का बोध कराता है, ठीक। अगर स्ट्रक्चर इस तरह से है कि ना one plus of plus plural noun pronoun, तो ये जो वर्ब होगा इस वन के अनुसार सिंगुलर, और जो ये pronoun लगेगा वो his her it, इसमें से कोई एक लगेगा, ठीक है ना, इसमें से कोई एक लगेगा। अगर यहाँ मेल है तो हिज, अगर यहाँ फीमेल है तो हर, कोई थिंग है तो इट्स, ठीक। अब एग्जाम्पल आपके सामने है, देखिए one should do one's his duty. अब इसमें देखिए ये वाला स्ट्रक्चर है, वन वन वर्ब वर्ब, तो यहाँ क्या लगेगा, वंस, देखिए वंस है ये, ये गलत, ठीक। और नीचे वाला देखिए स्ट्रक्चर देखिए, ये वाला है one plus of plus plural, one plus of plus plural, ठीक। अब इस स्ट्रक्चर में देखिए, इसको अगर हमको करेक्ट करना है तो याद रखिए वन ऑफ के बाद हमेशा प्लूरल आना चाहिए। तो मिलाइए, वन ठीक है, ऑफ ठीक है, ये प्लूरल आना चाहिए। क्या दिया है, सिंगुलर, तो पहला मिस्टेक यही है, नॉवेल्स कर दीजिए, ठीक। और वर्ब क्या होता है, हमेशा सिंगुलर, तो इसमें इज सिंगुलर है, इज कर दीजिए, यहाँ तक ठीक है, ठीक। फेमस सही है, फार सही है। अब ये देखिए, अब यहाँ वंस नहीं लगेगा, क्या लगेगा, इसके वंस नहीं लगेगा क्योंकि ये स्पेसिफिक हो गया। तो स्पेसिफिक हो गया तो या तो हिज या तो हर या तो इट्स। अब यहाँ पे देखिए, बोले ना कि ये इससे पता चलेगा कि यहाँ क्या लगेगा, ठीक। यहाँ मेल है तो हिज, फीमेल है तो हर, थिंग है तो इट्स। तो नावेल क्या है, थिंग में आएगा, इसलिए इट्स होगा, इट्स, ठीक। अगर यहीं पर बॉयज रहता तो ये हिज हो जाता, अगर यहीं पे गर्ल्स रहता तो ये हर हो जाता। ओके, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। ये हो गया आपका Distributive pronoun, ठीक। आप वीडियो को कम से कम दो बार देखिए और तब तीसरी बार में आपके लिए मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ, इसको सॉल्व करिए और कमेंट बॉक्स में आप भेजिए, वहीं पे इसका आंसर मिलेगा, ठीक। चलिए देखिए, ये आपके लिए क्वेश्चन है, ठीक। देखिए ये आपके लिए क्वेश्चन है, ईमानदारी से पढ़िए, ठीक। बहुत कम, अब इसके बाद Distributive pronoun में आपके लिए कुछ बचता नहीं है, ठीक। ये इंटर लेवल पे Ssc, NDA कोई भी जॉब के लिए आप तैयारी करते हैं, ये हर जगह काम आएगा। ये क्वेश्चन है, इसका ये तीन ऑप्शन, इसमें से कोई ये करेक्ट है वही बताना है। और ये सब इसके अलावा जितने हैं ये सब देखिए, सब में ये कुछ न कुछ मिस्टेक है, आप उस मिस्टेक को ढूंढिए और आप जिम्मेदारी से पढ़िए। जिस तरह से, ठीक, जिस तरह से हम जिम्मेदारी से आपको बता रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, उसी जिम्मेदारी के साथ जैसे हम लोग अपना फ़र्ज पूरा करते हैं, आप अपना कर्तव्य निभाइए। हम आपके लिए पढ़ाते हैं, आप अपने लिए पढ़िए। ओके, तो उम्मीद करते हैं कि आपको आया होगा। तो आप लोग अच्छे से इस वीडियो को देखिए। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करिए और शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लेकिन शेयर करना ना भूलिए। ओके, मिलते हैं फिर किसी अगले वीडियो में किसी नए से धमाकेदार टॉपिक के साथ। देखते रहिए, तब तक के लिए Gyan Shikha English classes. Thank you.